नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं special defence personnel forum में निकली हुई वैकेंसीज के बारे में। तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये जो संस्था है ये Indian Army, Indian Airforce, Indian Navy और कुछ अर्धसैनिक बलों के लिए काम करती है। ठीक है, तो इसमें दोस्तों 534 पदों के लिए यहाँ पर वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए ये वैकेंसीज के बारे में डिटेल में बताने वाला हूँ। तो इसकी जो दोस्तों ऑफिशियल नोटिस है वो मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये हिंदी में डाउनलोड करके रखा हुआ है, office of the special defence personnel forum. और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों ये मैंने इंग्लिश में डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो मैं आपके लिए पूरी की पूरी जानकारी आपको बिल्कुल तरीके से देने वाला हूँ, तो वीडियो छोड़कर कहीं मत जाइएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि दोस्तों आपको हमारे चैनल पर मिलता है सबसे ज़्यादा जल्दी कोई भी जो भी वैकेंसीज निकलती है, डिफेंस की हो चाहे सिविल की हो, सबसे पहले जो आपको अपडेट मिलती है वो आपको हमारे चैनल पर मिलती है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इसकी जो एम्प्लॉयमेंट नोटिस है दोस्तों ये निकल चुका है। Starting date for online application 10 अगस्त 2020 से इसकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप होनी थी वो स्टार्ट हो चुकी हैं। उसके बाद में closing date for online application है आपका 25 सितंबर 2020 टिल 12 बजे तक, मतलब रात के। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर 10 अगस्त से 25 अगस्त 25 सितंबर 2020 के बीच में आपको जो है वो ये जो वेबसाइट दी हुई है आप देख रहे हैं दोस्तों W W W dot special defence dot com, यहाँ पर जाके आपको दोस्तों इसका आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। यहाँ पर टोटल पोस्ट की बात करें तो 534 पोस्ट हैं। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों पोस्ट कौन कौन सी है मैं आपके लिए बता देना चाहता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर पोस्ट है इंटेलिजेंट ऑफिसर की, उसके बाद में वेलफेयर इंस्पेक्टर, उसके बाद में है ग्रांट एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। एक चीज़ आपको और बता देना चाहता हूँ, ये हाई लेवल की पोस्टें हैं, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे सफाई वाला, table boy, cook, driver, fireman, मतलब लो लेवल के पोस्ट के लिए भी यहाँ पर वैकेंसीज रिलीज कर दी गई हैं। तो इन सभी पोस्ट के बारे में मैं आपके लिए डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। ठीक है, उसके बाद में आप देखेंगे दोस्तों lower division clerk, security assistant, barrier guard, lab technician, fireman, electrician, ठीक है, उसके बाद में वालमैन ऑब्लिक प्लम्बर, उसके बाद में है दोस्तों ड्राइवर, कुक, टेबल बॉय और सफाई कर्मचारी। ये जो है यहाँ पर 15 प्रकार की वैकेंसीज के लिए यहाँ पर दोस्तों जो है वो नोटिफिकेशन रिलीज कर दी गई है। उसके बाद में यहाँ पर इनकी दोस्तों दी गई है आपके लिए क्वालिफिकेशन, किस पोस्ट के लिए आपको क्या क्वालिफिकेशन की जरूरत है वो मैं आपके लिए बताने वाला हूँ बाद में, लेकिन उससे पहले मैं आपको एज लिमिट के बारे में बता देता हूँ। तो इंटेलिजेंट ऑफिसर के लिए दोस्तों यहाँ पर आपका 18 से 32 साल एज होनी चाहिए, वेलफेयर इंस्पेक्टर के लिए 18 से 32 साल, grant executive officer grade second के लिए 18 से 32 साल, उसके बाद में मेडिकल ऑफिसर 18 से 32, लोअर डिवीजन क्लर्क में आप भर्ती होना चाहते हैं तो आपके लिए 18 से 30 साल आपकी एज होनी चाहिए, सिक्योरिटी असिस्टेंट 18 से 32 साल, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों एक्स सर्विसमैन के लिए ये वैकेंसी दी गई हैं। एक्स सर्विसमैन अगर आप हैं तो आपके लिए 45 साल तक इसमें अप्लाई करने के लिए छूट दी जाएगी, ठीक है। उसके बाद में बैरियर गार्ड 18 से 32 साल, सेम एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पर आपका होगा 45 ईयर्स। उसके बाद में लैब टेक्नीशियन 18 से 28 साल, फायरमैन 18 से 30, इलेक्ट्रीशियन 18 से 30, प्लम्बर ऑब्लिक वालमैन 18 से 30, ड्राइवर 18 से 30, कुक 18 से 30 और टेबल बॉय 18 से 28 साल तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में सफाई कर्मचारी जनरल कैटेगरी के लिए 18 से 27 साल तक है, ओबीसी कैटेगरी के लिए 18 से 30 और एससी और एसटी कैटेगरी के लिए 18 से 35 साल तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों हम आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले आप देखेंगे इंटेलिजेंट ऑफिसर के लिए शुड बी ग्रेजुएट, आपके लिए ग्रेजुएट होना जरूरी है। उसके बाद में वेलफेयर इंस्पेक्टर के लिए भी आपके लिए ग्रेजुएट होना जरूरी है। उसके बाद में ग्रांट एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के लिए ग्रेजुएट होना जरूरी है। मेडिकल ऑफिस, मेडिकल ऑफिसर के लिए बी ए एम एस या फिर एम बी बी एस का कोर्स किया हुआ ना आपको जरूरी है। उसके बाद में आता है आपका क्लर्क, तो शुड हैव 10+2 यानी कि इंटरमीडिएट पास होना चाहिए और आपके लिए दोस्तों जो है वो टाइपिंग आनी चाहिए, ठीक है, क्लर्क के लिए। उसके बाद में यहाँ पर हम बात करते हैं दोस्तों security assistant second barrier guard, ठीक है। तो यहाँ पे आपके लिए इसके लिए टेंथ पास होना जरूरी है और आपकी जो हाइट है दोस्तों वो 165 सेंटीमीटर, चेस्ट आपका 79 centimetre without expansion and 84 centimetre after expansion आपका चेस्ट होना चाहिए। लैब टेक्नीशियन के लिए यहाँ पर 10+2 दोस्तों पास होना जरूरी है आपके लिए। और उसके बाद में आप देखेंगे फायरमैन के लिए, तो फायरमैन की डिग्री, फायरमैन में आपके लिए भर्ती होने के लिए आपको 10+2 यानी कि इंटरमीडिएट पास होना जरूरी है और आपके पास में should have qualified basic training course of the elementary fireman service course, आपके पास में जो एलिमेंट्री फायरमैन सर्विस कोर्स है उसका वो आपको क्वालिफाई होना जरूरी है। तो फायरमैन के लिए आपकी जो हाइट होनी चाहिए वो 165 ली जा रही है यहाँ पे, चेस्ट आपका 80 centimetre with expansion 85 centimetre, eyesight आपकी सिक्स बाई सिक्स एंड वेट आपका 52 के जी होना जरूरी है। उसके बाद में इलेक्ट्रीशियन, वाल्व, वाल्वमैन एंड प्लम्बर के लिए आपको ट्वेल्थ सॉरी टेंथ पास होना जरूरी है और आईटीआई की डिग्री भी आपके पास में होना जरूरी है। मतलब आपने आईटीआई किया हुआ हो प्लम्बर, वाल्वमैन और इलेक्ट्रीशियन के लिए और आपके पास में टेंथ पास होना जरूरी है, ठीक है। नेक्स्ट आता है दोस्तों ड्राइवर, तो ड्राइवर के लिए आपको टेंथ पास होना जरूरी है और आपके पास में good driving skill and driving licence भी होना जरूरी है। नेक्स्ट आता है हमारा कुक, तो कुक के लिए एट पास होना जरूरी है आपको और यहाँ पर आपके पास में डिप्लोमा भी होना जरूरी होता है, ठीक है। टेबल बॉय के लिए भी एट पास होना जरूरी है और सफाई वाले के लिए एट पास, मतलब कुक, टेबल बॉय और सफाई पास, सफाई कर्मचारी जो हैं इनके लिए आपके लिए एट्थ पास होना जरूरी है। और इलेक्ट्रीशियन, ड्राइवर और फायरमैन के लिए आपके लिए, सॉरी फायरमैन के लिए टेंथ ट्वेल्थ पास है और आपके लिए इलेक्ट्रीशियन, बार्बर सॉरी बालमैन और प्लम्बर के लिए आपको टेंथ पास होना ज़रूरी है। ठीक है, पे स्केल आपका दिया गया है, ये आप देख लें, वैकेंसी की डिटेल भी दी गई है। उसके बाद में दोस्तों एज लिमिट मैं आपको बता चुका हूँ। मोड ऑफ सिलेक्शन के लिए आप देखेंगे तो मैं आपको लो पोस्ट से लेके चलता हूँ। ठीक है, मोड ऑफ सिलेक्शन आपका क्या होगा, तो सफाई कर्मचारी के लिए आपको फिजिकल ट्रेड टेस्ट करना होगा। उसके बाद में multiple choice objective type questions होंगे जो आपके हंड्रेड मार्क्स के होंगे और आपको नाइन्टी मिनट्स का टाइम दिया जाएगा। ठीक है, उसके बाद में table boy physical oblique trade test होगा, multiple choice objective type questions होंगे हंड्रेड मार्क्स के और आपके लिए ड्यूरेशन होगी आपके टेस्ट की नाइन्टी मिनट्स। कुक के लिए आपका फिजिकल ऑब्लिक ट्रेड टेस्ट होगा, मल्टीपल वही सेम है इसके लिए भी। ड्राइवर के लिए दोस्तों मेन है यहाँ पे, तो फिजिकल ट्रेड टेस्ट होगा आपका ड्राइवर का, आपसे गाड़ी चला के देखी जाएगी। Multiple type objective type examination of hundred marks, duration ninety minutes. आपके पास में पहले ड्राइविंग लाइसेंस भी होना जरूरी है। ठीक है, इसी तरह से दोस्तों यहाँ पर पूरी जो है वो इनका मोड ऑफ सिलेक्शन दिया गया है, कैसे आपका होगा। लोअर डिवीजन क्लर्क का मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इसके लिए आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस टेस्ट होगा on computer oblique type writing on computer, मतलब आपका कंप्यूटर सेट में, कंप्यूटर में आपके लिए माइक्रोसॉफ्ट का टेस्ट होगा और आपकी टाइप राइटिंग का भी टेस्ट लिया जाएगा। तो ये है दोस्तों इसका सिलेक्शन प्रोसीजर। मैंने आपको एज लिमिट बता दी, एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी बता दी आपके लिए, कितनी वैकेंसीज हैं वो भी बता दी, पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको दे चुका हूं। अभी देखता हूं कुछ आपके काम की अगर न्यूज़ है तो मैं आपके लिए वो भी दे दूंगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, यहाँ पर दोस्तों ये इनका जो आपका रिटन एग्जाम होगा उसके बारे में आपको यहाँ डिटेल दी गई है कि आपका जो सिलेबस होगा वो क्या होगा। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपके लिए इस भर्ती से रिगार्डिंग जो नेक्स्ट आपकी जो एग्जामिनेशन सिलेक्शन प्रोसीजर होगा वो मैं आपके लिए अगली वीडियो में बताने वाला हूँ। ठीक है, तो आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन दोस्तों भर देनी है पच्चीस सितंबर दो हज़ार बीस से पहले। ठीक है, उसके बाद में आपके डाउनलोड एडमिट कार्ड आपको वेब पोर्टल पर मिल जाएंगे। और यहाँ पे दोस्तों एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप देखेंगे, the candidates must be a citizen of India. मतलब दोस्तों मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि ये जो भर्ती है वो ऑल इंडिया भर्ती है। ठीक है, मतलब इंडिया के आप किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, the candidate must fulfil the education qualification, age, experience etcetera as stipulated in the advertisement. उसके बाद में cut off date of age and S C S T O B C and P H certificates will be closing date of application. तो दोस्तों मुझे नहीं लगता इसमें अब कुछ आपके लिए बताने के लिए रह गया है, मैं आपको पूरी की पूरी डिटेल इसमें आपको दे चुका हूं। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर फिर भी आपको कोई डाउट रह गया है इस भर्ती से रिगार्डिंग तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमसे आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं और आपका एप्लीकेशन जो फिलअप कैसे करनी है उसके बाद में मैं आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। ठीक है, हाउ टू अप्लाई, उसके बाद में आपका सिलेक्शन प्रोसीजर और आपकी जो भी डिटेल्स रह गई हैं फिजिकल क्राइटेरिया की, वो भी मैं आपको अगली वीडियो में देने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें।